मोसम विभाग का नया अलट इन चार जिलों में 27-28 अक्टूबर को होगी बारिश मोसम में एक बड़ा बदलाव आया है ठंडी तेज हवाओ ने रादस्थान के कई जिलों में ठंड को भड़ा दिया मोसम विभाग का नया अलट है कि राजस्थान के इन चार जिलों में 27-26 अक्टूबर को बारिश होगी बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से एक हलके परभाव का पस्चीमी विक्षोब आ रहा है इस श्स्टम की हसर से पस्चीमी राजस्थान के विकानेर संभाग के चार जिलों में वैसिमावरती छेतरों में आकसिंग बादल चाने वैहल की बुंदा-बुंदी की संभावना है शुकर्वार देशाम या रात में कहीं कहीं बुंदबांधी हो सकती है आगामी दिनों में राज्य में तापमान में विशेस उतार चडाव नहीं होने की संभावना है बिते 24 गंठे में राजस्थान का सबसे ठंडा जीला सेकावाटी सीकर रहा है जहां पारा 13 डिग्री सेल्सियस रिकोर्ड किया गया जहपूर में आज अधिक्तम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस और निउन्तम 19 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है शुक्रुआर साम को एक्टिव होगा सिस्टम मौसम के अंदर जहपूर निदेशक रादेशाम सर्मा ने बताया कि रादस्थान के अधिकान जीलों में अगले एक सप्ता मौसम साफ रहेगा और एक सप्ता कमजोर पस्चीमी विक्षॉप के 27 से 28 अक्टूबर को पस्चीमी रादस्थान के बिकानेर श्री गंगानागर हनुमान गडोर चूरू में कहीं कहीं बादल चाने के साथ बुंदा बुंदी हो सकती है 27 अक्टूबर को शाम में ये सिस्टम एक्टिवेट होगा बाडमेर में तापमान 20 जिग्री से नीचे आ गया रादस्थान में बाडमेर गरामीला का है बावजुद इसके में कल बाडमेर में इस सीजन की पहली राद थी जब्ताफमान 19 पूइंट 4 डिग्री सेल्शियस पर पहूंचा सेकावाटी के सीकर जिले से पारा कल राद 13 डिग्री सेल्शियस पिलानी से 15.7 डिग्री सेल्सियस और भिलवाडा में 14.8 डिग्री सेल्सियस दर्च क्या गया